राधे राधे दोस्तों, मैं आचार्य पंडित गंगाधर शास्त्री यूट्यूब चैनल ज्योतिष गंगा में आपका स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा दिनांक 21 दो 2023 से लेकर 28 दो 2023 तक तक का प्रतिदिन का विशेष मुहूर्त और पंचांग। तो दिनांक 21 दो 2023 फाल्गुन शुक्ल पक्ष की प्रतिपद तिथि दिन में दस बजकर उनचास मिनट तक है। शतभिषा नक्षत्र दिन में दस बजकर छियालीस मिनट तक है और शिव योग प्रातः आठ चालीस तक है। उसके बाद फिर सिद्ध योग शुरू हो जाता है और मीन राशि के चंद्रमा रात में तीन बजकर उनचास मिनट पर भोर भोर में होंगे। और पयोव्रत आरंभ होता है बारह दिन का, जो भागवत में जिसका पुत्र प्राप्ति के लिए पयोव्रत का विधान है, जो भागवत में इसका श्रीमद् भागवत में उल्लेख है। अगर किन्हीं को आवश्यकता हो तो उसका विधान आप भागवत में देख सकते हैं। श्रीमद् भागवत में उसमें बारह दिन का यह व्रत होता है, पयोव्रत इसका नाम है। जिसको पुत्र की प्राप्ति नहीं हो रही है वे इस व्रत को करते हैं तो उसमें उन्हें पुत्र की प्राप्ति अवश्य होती है। तो इस चीज़ के विषय में श्रीमद् भागवत में इसका उल्लेख है। और विशेष विशेष मुहूर्त क्या है, प्रतिपद को शतभिषा नक्षत्र में लाल वस्त्र धारण, शल्यकर्म अर्थात ऑपरेशन वगैरह कराना और प्रसूति स्थान इष्टिका दहन। उसके बाद इतना ही मुहूर्त है उस दिन, विशेष मुहूर्त। अब दिनांक 22 दो 2023 दिन बुधवार, द्वितीय तिथि दिन में आठ बजकर पचास मिनट तक है और पूर्वाभाद्र नक्षत्र दिन में नौ बजकर उनतीस मिनट तक है, जो कि पंचक का नक्षत्र है, पंचक चल रहा है अभी। और साध्य योग रात में तीन बजकर सोलह मिनट तक है। मीन का चंद्रमा है और रामकृष्ण परमहंस की जयंती है और मुस्लिम का हिजरी सन चौदह सौ चौवालीस का प्रारंभ होगा और रामकृष्ण परमहंस की जयंती भी है। और बुधे भद्रा सिद्धि योग दिन में सुबह में आठ बजकर पचास मिनट तक सिद्धि योग है। और दोस्तों, विशेष मुहूर्त क्या है इस दिन? इस दिन विशेष मुहूर्त है दिन में नौ बजकर उनतीस मिनट के बाद। उत्तराभाद्र में रात में गर्भाधान का मुहूर्त है। उसके बाद दिन में जातकरण, जातकर्म, नामकरण, अन्नप्राशन आदि का मुहूर्त है। दिन में रोगबान दस बजकर तीस मिनट तक है। उसके बाद दस तीस के बाद फिर उपनयन का भी मुहूर्त है। वरवरण कन्यावरण का मुहूर्त है।
द्विरागमन का मुहूर्त है, व्यापार आदि प्रारंभ करने का मुहूर्त है और नया वस्त्र धारण करने का मुहूर्त है, दीक्षा ग्रहण करने का मुहूर्त है। हल प्रवहन, उसके बाद दोस्तों नृत्य गीत वाद्य कला आरंभ करने का मुहूर्त है और नया और सेवारंभ का मुहूर्त है। अगर आप कहीं ज्वाइन करना चाहते हो नौकरी तो उसका भी मुहूर्त है। आवेदन पत्र लेखन अर्थात कहीं अप्लाई करना हो तो उसका मुहूर्त है और सभी देवताओं की प्रतिष्ठा का मुहूर्त है। जलाशय, बगीचा आदि प्रारंभ करने का भी मुहूर्त है। और नए वधू को जो नए घर में बहू आई है उसका पाक अच्छा अर्थात रसोई में खाना बनाने का भी मुहूर्त है। उसके बाद दोस्तों तेईस दो दो हजार तेईस दिन गुरुवार, तृतीया तिथि प्रातः सात बजकर दस मिनट तक है। उसके बाद फिर चौथ तिथि लग जाएगी, जो दिन भर रहकर रात भोर भोर में पाँच बजकर पचास मिनट तक रहेगा। उत्तरा भाद्र जो है पंचक का नक्षत्र, वो दिन में आठ बजकर बत्तीस मिनट तक है। शुभ योग रात में एक बजे तक है। और दोस्तों मीन राशि के ही चंद्रमा रहेंगे और भद्रा शाम में छः बजकर उनतीस मिनट के बाद शुरू होगा, जो रात में पाँच बजकर पचास मिनट तक भोर तक रहेगा। और ये भद्रा मृत्युलोक की भद्रा है, इसलिए इस भद्रा में कोई कार्य, कोई यात्रा करना निषिद्ध है। अनुदया चतुर्थ्याम वैनायकी चतुर्थी भी है, गणेश चतुर्थी भी है। और मृत्युबान दिन में दस बजकर सोलह मिनट के उपरांत मृत्युबान शुरू हो जाता है। और सर्वार्थ सिद्धि योग दिन में आठ बजकर बत्तीस मिनट के बाद रहेगा, जो दिन भर रहेगा। और रवि योग दिन में आठ बजकर बत्तीस मिनट के उपरांत रवि योग है। और विशेष विशेष मुहूर्त क्या है इस दिन? तिथि तृतीया गुरुवार रिक्ता प्रातः सात बजकर दस मिनट में रिक्ता तिथि शुरू हो जाएगी, चौथ शुरू हो जाएगी। उससे पहले पुंसवन, सीमंत, प्रसूति स्नान, जातकर्म, नामकरण, अन्नप्राशन, उपनयन, बरबरन, कन्यावरण, वधु प्रवेश, द्विरागमन, व्यापार आरंभ, दीक्षा ग्रहण, दीक्षा ग्रहण करने का, उसके बाद सेवारंभ, कहीं नौकरी ज्वाइन करना हो तो उसके लिए भी मुहूर्त है। उसके बाद कहीं अगर अप्लाई करना हो नौकरी के लिए तो उसका भी मुहूर्त है। सभी देवताओं की प्रतिष्ठा का मुहूर्त है। जलाशय और वाटिका, बगा, बगीचा आदि प्रारंभ करने का मुहूर्त है और नए बहू का भोजन बनाने का भी मुहूर्त है। उसके बाद दोस्तों दिनांक चौबीस दो दो हज़ार तेईस दिन शुक्रवार, तिथि पंचमी। पंचमी तिथि दिन भर रहकर भोर रात में चार बजकर संतावन मिनट तक रहेगा, दिन भर और रात भर।
रेवती नक्षत्र दिन में सात बजकर चौवन मिनट तक है, उसके बाद पंचक समाप्त हो जाएगा। दिन में सात बजकर चौवन मिनट के बाद पंचक समाप्त हो जाएगा। और शुक्ल योग रात में दस बजकर उनसठ मिनट तक है और मेष राशि के चंद्रमा दिन में सात बजकर चौवन मिनट के बाद हो जाएँगे। पंचक की समाप्ति हो जाएगी सात चौवन के बाद। और सर्वार्थ अमृत सिद्धि योग दिन में सात बजकर चौवन मिनट तक है और मृत्युबान दिन में दस बजकर तीस मिनट तक है। और दोस्तों, शुक्रे नंदा सिद्धि योग, शुक्रवार को नंदा तिथि हो सिद्धि योग होता है। यह रात में रात में भोर भोर चार संतावन के बाद प्रारंभ होगा। और विशेष मुहूर्त क्या है इस दिन? रेवती अश्विनी में प्रसूति स्नान, जातकर्म, नामकरण, अन्नप्राशन, कर्णवेध, कन्या नासिका छेदन, कन्या का नाक वगैरह छेदवाने का मुहूर्त है। उसके बाद मुंडन का मुहूर्त है। उसके बाद अक्षरारंभ का मुहूर्त है, विद्यारंभ का मुहूर्त है, नृत्य गीत वाद्य कला आरंभ करने का मुहूर्त है और उपनयन का मुहूर्त है, वधु प्रवेश द्विरागमन का मुहूर्त है, व्यापार आदि शुरू करने का, दीक्षा ग्रहण करने का मुहूर्त है, आभूषण निर्माण करने का मुहूर्त है, धारण करने का मुहूर्त है, हल चलाने का मुहूर्त है, धान्य छेदन, धान काटने का मुहूर्त है, चूल्हिका स्थापन करने का मुहूर्त है, उसके बाद नौकरी आदि ज्वाइन करने का मुहूर्त है, शस्त्र धारण, आवेदन पत्र लेखन अर्थात कहीं अप्लाई करने का भी मुहूर्त है। ये सब विशेष विशेष मुहूर्त है। उसके बाद पच्चीस दो दो हज़ार तेईस दिन शनिवार, षष्ठी तिथि, रात में दिन भर रहकर रात साढ़े चार बजे तक है। अश्विनी नक्षत्र दिन में सात बजकर चालीस मिनट तक है। ब्रह्मयोग रात्रि नौ बजकर तेईस मिनट तक है। मेष राशि के चंद्रमा है और दोष संघ विनाशक रवि योग जो है वह दिन में सात बजकर चालीस मिनट के बाद शुरू होगा और मुकदमा आदि दायर करने का मुहूर्त है, लेकिन रात में साढ़े चार बजे के बाद है, इसलिए कोई फायदा नहीं है। और दोस्तों, विशेष विशेष मुहूर्त क्या है इस दिन? विशेष मुहूर्त में अश्विनी नक्षत्र में इष्टिका निर्माण, ईंट आदि बनाने का मुहूर्त है। इष्टिका दहन करने का भी, आग देने का भी मुहूर्त है। उसके बाद और कोई विशेष मुहूर्त नहीं है। अब दिनांक छब्बीस दो दो हज़ार तेईस दिन रविवार, सप्तमी तिथि, दिन भर रहकर, रात भर रहकर साढ़े चार बजे, चार बजकर पैंतीस मिनट तक है। भरणी नक्षत्र जो है, सप्तमी तिथि चार बजकर पैंतीस मिनट भोर भोर तक है, दिन भर और रात भर रह के। और भरणी नक्षत्र दिन में सात बजकर छब्बीस छब्बीस मिनट तक है और ऐन्द्र योग जो है वह रात में आठ बजकर पाँच मिनट तक है और वृष राशि के चंद्रमा दिन में दो बजकर सात मिनट के बाद वृष राशि के चंद्रमा हो जाएँगे। और दोस्तों भद्रा रात में चार बजकर पैंतीस मिनट के बाद है भोर भोर में, जो स्वर्ग की भद्रा है, इसलिए भद्रा का कोई दोष नहीं लगेगा। अर्कपुट सप्तमी, कामदा सप्तमी, ये सब व्रत है। कल्याण सप्तमी, भानु सप्तमी, पर्व वगैरह, सूर्य, ये सब व्रत है उस दिन। उसके बाद दोस्तों रवि योग दिन में सात बजकर छप्पन मिनट तक है। त्रिपुष्कर योग दिन में सात बजकर छप्पन मिनट के बाद रात में दिन भर रात भर रह के चार बजकर पैंतीस मिनट तक है। और विशेष विशेष मुहूर्त क्या है? भरणी नक्षत्र में इष्टिका दहन, धान्य छेदन का मुहूर्त है और कोई विशेष मुहूर्त नहीं है। अब दिनांक अट्ठाईस सत्ताईस दो दो हज़ार तेईस दिन सोमवार अष्टमी तिथि दिन भर रात भर रहकर पाँच बजकर तेरह मिनट सुबह सुबह तक है। और कृतिका नक्षत्र दिन में आठ बजकर तैंतालीस मिनट तक है और वैधृति योग रात में सात बजकर पंद्रह मिनट तक है। वृष राशि के चंद्रमा रहेंगे। भद्रा जो है वह दिन में चार बजकर चौवन मिनट तक है और होलाष्टका आरंभ हो जाएगा हो जाएगा। उस दिन से होलाष्टक आरंभ हो जाएगा। और होलाष्टक में क्या क्या वर्जित है, क्या करना चाहिए, कहाँ, उसके विषय में इसका वीडियो मैंने पहले डाला हुआ है, उसको सर्च करके आप देख सकते हैं कि होलाष्टक में जो वर्जित कहता है वह कहाँ कहाँ पर वर्जित होता है, हर जगह वर्जित नहीं होता है। और दोस्तों सर्वार्थ सिद्धि योग दिन में आठ बजकर तैंतालीस मिनट के उपरांत है। और विशेष विशेष मुहूर्त क्या है? विशेष मुहूर्त भद्रा दिन में चार रोहिणी नक्षत्र में रात में गर्भाधान का मुहूर्त है, प्रसूति स्नान का मुहूर्त है, जातकर्म अन्न अन्नप्राशन का मुहूर्त है, वधु प्रवेश द्विरागमन लग्न का मुहूर्त है, द्विरागमन है, वधु प्रवेश है, ये सब मुहूर्त है। और व्यापार शुरू करने का, दीक्षा ग्रहण का, हल प्रबंधन अर्थात हल आदि जोतने का मुहूर्त है, आवेदन पत्र लेखन का मुहूर्त है, गृहारंभ का मुहूर्त है, गृह प्रवेश का मुहूर्त है और सर्व सभी देवताओं की प्रतिष्ठा का मुहूर्त है। जलाशय वाटिका आरंभ, दक्षिण का दक्षिण दिशा की यात्रा का भी मुहूर्त है। उसके बाद दोस्तों दिनांक 28 दो 2023 दिन मंगलवार, नौमी तिथि दिन भर रात भर है। रोहिणी नक्षत्र दिन में नौ बजकर उनसठ मिनट तक है। विषकुंभ योग इकतीस विस्कुंभ योग रात में छः बजकर पचास मिनट तक है शाम में। उसके बाद मिथुन राशि के चंद्रमा रात में दस बजकर पच्चीस मिनट पर हो जाएँगे और दोष संग विनाशको रवि योग जो है वह है आपका नौ बजकर उनसठ मिनट के उपरांत दिन में। और विशेष मुहूर्त क्या है? रोहिणी नक्षत्र में रोग विमुक्ति स्नान, क्योंकि उस दिन रिक्ता तिथि नौमी है, इसलिए कोई विशेष मुहूर्त नहीं है। एक सिर्फ बीमारी जिनकी ठीक हो गई है, स्नान कराना हो, उसका मुहूर्त है बस। तो दोस्तों, ये आगे मैं और आपको वीडियो डाल दूंगा, इससे आगे जो भी होगा। आज मैं अपनी वाणी को यही विराम देता हूँ। राधे राधे दोस्तों।